हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे गेहूं के atte ka nasta, जिसे आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और अगर आपको रोटी सब्जी खा बनाने का मन ना हो तो इस तरह से आप नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा बनता है और हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद। और बहुत सारी सब्जियों डालकर हम बनाकर तैयार करेंगे। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मिक्सिंग बोल लिया है। बोल के अंदर मैंने एक कप आटा डाल दिया है। आधा कप मैं यहाँ पे चावल का आटा डाल रही हूँ, राइस फ्लोर। आप सूजी भी डाल सकते हैं। और आधा चम्मच जितना हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच जितना हम डालेंगे जीरा और एक चौथाई चम्मच जितनी हम डालेंगे हींग। अदरक आधा चम्मच जितनी ग्रेट की हुई अदरक डाल देंगे। एक मैंने हरी मिर्च को काट कर डाला है। टेस्ट अकॉर्डिंग हम इसमें सॉल्ट डाल देंगे, नमक डाल देंगे। आधा कप जितना मैंने आलू को ग्रेट करके लिया है, आधा कप गाजर ग्रेट करके लिए है। जो रेगुलर हम ग्रेट करते हैं वही छन्नी में मैंने ग्रेट किया है। बहुत सारा हम यहाँ पे धनिया डाल देंगे। और एक कप मटर को मैंने यहाँ पे पीस कर लिया है पल्स में। ये फाइन पाउडर नहीं बनाया है, क्रॉसली ही रखा है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने मटर को लिया। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसी जगह स्वीट कॉर्न भी आप इस तरह से डाल कर क्रॉस करके डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे एक नींबू का रस निचोड़ रही हूँ। एक नींबू डाल देंगे। आप सब्जियाँ अपने हिसाब से ले लीजिए, सब्जी जो भी आपको पसंद हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। बंद गोभी भी डाल सकते हैं, मटर भी डाल सकते हैं, स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं। अगर आपको पालक पसंद है तो वो भी डाल सकते हैं। अपनी चॉइस अकॉर्डिंग आप सब्जियाँ ले सकते हैं। बहुत सारी वेजिस का आप यूज़ कर सकते हैं। कैप्सिकम भी डाल सकते हैं, कोई भी कैप्सिकम हो, लाल हो, पीली हो या हरी वाली, कोई भी कैप्सिकम भी आप डाल सकते हैं। सारी सब्जियों को हम आटे के साथ अच्छे से मिला लेंगे। तो पहले हम इसे मिलाकर बन लेंगे अच्छे से, फिर हमें जितनी ज़रूरत लगेगी उस हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो आप अपनी हिसाब से बनाइए। बहुत सारी सब्जियां पड़ती हैं तो बच्चों को, वैसे तो बच्चों सब्जियां नहीं खाते, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे तो बच्चे भी बहुत अच्छे से खा लेते हैं और नाश्ता बहुत ही हेल्दी बन के रेडी होता है और बहुत ही कम तेल में बनता है, इसलिए हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। तो थोड़ा-थोड़ा सा मैं यहाँ पे पानी डालती जाऊँगी और हम इसका बैटर बना लेंगे। गोल बहुत ही पतला नहीं बनाना है, हमें ठीक ही रखना है। तो मैं आपको दिखाऊंगी कैसा रखना है। तो जितनी ज़रूरत रहे उतना ही हम पानी डालेंगे, बहुत पतला नहीं बनाना है वरना वेजिस दिखाई देगी और आटा निकल जाएगा। इसलिए हमें, मैं आपको दिखाऊंगी कितना चाहिए। और इससे आप बहुत सारी और अलग-अलग तरीके से रेसिपी बना सकते हैं, मैं वो भी आपको बताऊंगी।
तो हल्के हाथों से हमने मैश कर लिया था। सारी सब्जियों के ऊपर आटा लग जाना चाहिए क्योंकि सब्जियाँ बहुत सारी हमने डाली है, आटे से ज़्यादा हमने सब्जियाँ डाली है। तो इस हिसाब से हमें सब्जियों को अच्छी तरह से कोट हो जाए और तब तक हमें इस तरह से मसलना है। हल्के हल्के हाथों से हम घुमाते रहेंगे जिससे कि सब्जियों के साथ ऊपर अच्छे से आटे की कोटिंग हो जाए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने थिक बैटर बनाया। बहुत थिक ही रखना है, हमें पतला घोल नहीं करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मैंने घोल रेडी कर लिया। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि घोल कैसा होना चाहिए, बहुत पतला नहीं बनाना है। और आप इसे कई तरह से बना सकते हैं। इस तरह से घोल बनाकर आप इसे केक की मोल्ड में डाल दीजिए और स्टीम भी कर सकते हैं। अप्पे पैन में डाल दीजिए, अप्पे की तरह भी बना सकते हैं। और गुजराती हांडवा जो बनता है उस तरह से भी बना सकते हैं, चीले की तरह भी बना सकते हैं। बहुत तरीके से आप इसका नाश्ता बनाकर बच्चों को Lunch Box में भी दे सकते हैं और टिफ़िन बैग्स में भी हम दे सकते हैं। और टेस्ट वो में भी बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। तो हमारा जो घोल है बन के रेडी हो चुका है। हमें इस तरह से गाढ़ा ही रखना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा बैटर बन के तैयार हो चुका है। तो अब लास्ट प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच जितना है बेकिंग सोडा लिया है, यानी कि खाने का सोडा। उसमें थोड़ा सा मैं नींबू निचोड़ दी थी जिससे थी वो एक्टिवेट हो जाए। आप चाहे तो इसमें इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। और उंगलियां के बीच में बहुत सारी जगह रख के हम भी इस तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। ये हमें यहाँ पे बेकिंग सोडा डालने के बाद उसकी प्रोसेस तुरंत करनी है। तो लंबे समय तक ऐसे ही हमें नहीं रखना है। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम तुरंत ही उसका नाश्ता बना लेंगे। तो अब हम गैस पे पैन रख देंगे और हम इसमें नाश्ता बनाकर रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस पे पैन रख दिया है और थोड़ा सा हम ऑयल डाल देंगे, ज़्यादा नहीं ग्रीस हुआ उस तब तक ही हम इतना ही ऑयल डालेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं बन रहता, बहुत कम ऑयल में भी आप बना सकते हैं, बिना ऑयल का भी इस तरह से बना सकते हैं। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो आप डाल दिए, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन उसका लुक बहुत ही अच्छा आता है इसलिए तिल मैंने डाला है। तिल डालने के बाद हमने जो बैटर रखा था वो बैटर हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और आप जिस हिसाब से आप छोटा-छोटा बनाना चाहे तो छोटा-छोटा भी बना सकते हैं और बड़ा चाहे तो बड़ा भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम बैटर डाल के फैला देंगे, थोड़ा-थोड़ा सा पतला सा, और अच्छे तरह से कुक हो जाएगा। तो अच्छे से फैलाने के बाद हम उस पर कवर कर देंगे जिससे कि वो तीन से चार मिनट में अच्छे से कुक हो जाए।
कवर करके हम तीन चार मिनट मीडियम फ्लेम पे रख देंगे। गैस की फ्लेम मैंने अभी मीडियम कर दी है। तो इस तरह से आप नाश्ता बनाकर रेडी कर लेंगे। हम सारा नाश्ता इसी तरह बना लेंगे। कवर करने के बाद दो तीन मिनट के बाद हम फिर उसकी साइड पलट देंगे और दूसरी साइड इसी तरह सीख लेंगे, जिससे कि कम तेल में हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा और विटामिन फाइबर से भरपूर ये नाश्ता बन के रेडी होगा, क्योंकि बहुत सारी सब्जियों का हमने इसमें यूज़ किया है। तो पहले हम जो इसकी किनारे का पार्ट है उसको अलग कर देंगे, जिससे कि हमें जो नाश्ता है हम साइड उसकी चेंज करें तो वो टूटे नहीं, वरना क्या होता है कि आप पहले वो पहले से इसी डायरेक्टली आप साइड चेंज करेंगे तो अगर किनारे किसी भी तरफ़ चिपक गई हो तो वो टूट जाता है। तो इस तरह से करने से नाश्ता टूटता नहीं है। फ्लेम अभी मैंने मीडियम ही रखी है, मीडियम फ्लेम पर इसे सेकेंगे। तो इस तरह से नाश्ता बनाएँगे तो लुक में भी अच्छा बनता है, टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा बन के रेडी हो चुका है। और ये आटे से बना है तो कोई भी खा सकता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद हो और अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और बेल बटन पर भी प्रेस कर देना, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और जैसे ही ये कुक हो जाएगा आप देख सकते हैं घूमता है। तो इस तरह से मैं सारे नाश्ते को रेडी कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने सर्व कर दिया है। मैंने ली है यहाँ पे दही और सॉस ली है। आप दही सॉस के साथ भी खा सकते हैं और चाय पसंद हो तो आप के चाय के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बन के रेडी होता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। इस नाश्ते को आप लंच बॉक्स में देंगे तो बच्चे भी बहुत ही अच्छी तरह से खा लेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इस तरह से आप बच्चे को भी टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलेंगे ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।